हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सविता। दोस्तों, आजकल हर चीज़ की कीमत आसमान छू रही है, लेकिन क्या करें, रोज़मर्रा के तमाम ऐसे खर्चे हैं जिन्हें चाहकर भी नहीं रोका जा सकता। हाँ, ज़रा सी समझदारी दिखाकर बचत ज़रूर की जा सकती है। जैसे जो चीज़ें जल्दी ख़राब नहीं होती और डेली यूज़ की भी होती हैं, उन्हें हम थोक के रेट पर अधिक मात्रा में खरीद सकते हैं। इससे वे सस्ती पड़ती हैं। जब भी मार्केट जाएं, खरीदे जाने वाले सामान की लिस्ट बनाकर जाएं और तयशुदा सामान ही खरीदें, क्योंकि बिना प्लानिंग के की गई खरीदारी बेवजह खर्चा बढ़ा देती है। रेडी टू ईट सामान कम से कम खरीदें, क्योंकि ये जेब को तो नुकसान पहुंचाते ही हैं, साथ ही साथ सेहत को भी नुकसान पहुंचाने का काम करते हैं। अगर कहीं टाइम टू टाइम डिस्काउंट मिलता है तो उससे उस सही समय का इंतज़ार करें और जब डिस्काउंट मिलने वाला हो। ड्राई क्लीनिंग वाले कपड़े कम से कम खरीदें। ये पहले तो खरीदने में ही महंगे होते हैं, ऊपर से बार बार की ड्राई क्लीनिंग भी जेब को नुकसान पहुंचाती है। ऑनलाइन shopping को भी बढ़ावा देना चाहिए। एक तो इससे आपका आने जाने का समय और किराया बचता है, दूसरे अधिकतर इन पर डिस्काउंट भी मिल जाता है। जब भी सामान खरीदने जाएं, मोल भाव अवश्य करें तथा डिस्काउंट के बारे में खुद से ही पूछ लें। अगर आप क्रेडिट कार्ड की बजाय कैश पेमेंट कर रहे हैं, तब तो दुकानदार खुशी खुशी आपको आउट ऑफ द वे जाकर भी डिस्काउंट दे देता है। दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे उपाय जिन्हें अपनाकर आप अच्छी खासी बचत कर सकते हैं और अपनी लाइफ से टेंशन कम कर सकते हैं। और अब एक रिक्वेस्ट, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.